हेलो दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips. Windows 10 या फिर मैं बात करूं operating system, माइक्रोसॉफ्ट का जो operating system है उसके अंदर एक आपको दिखता है ऑप्शन Task Manager का। Task Manager किस तरीके से वर्क करता है और इसकी फंक्शनैलिटीज़ क्या हैं, इसमें कौन सी चीज़ क्या होती है, कैसे वर्क करती है, कैसे आप चीज़ों को फाइंड आउट कर कर सकते हैं, आपकी परफॉर्मेंस को कैसे देख सकते हैं, रैम कितनी यूज़ हो रही है वो कैसे चेक कर सकते हैं, इसकी शॉर्टकट क्या है, वो सारी चीज़ें हम आज डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपको अपना Task Manager ओपन करना है बिना यहाँ पे Task Manager पे राइट क्लिक हुए, बिना यहाँ पे टास्क बार पे राइट क्लिक हुए आपको Task Manager खोलना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको control shift and escape press करना पड़ेगा और आपका Task Manager आपके सामने होगा। तो पहला तो तरीका ये रहा। दूसरा तरीका अगर आपको देखना है बहुत सारी चीज़ें, आप करेंगे विंडोज़ एक्स, तो आपको यहाँ पे देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें दिख जाएंगी जहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा Task Manager का। और तीसरा ऑप्शन जो कि सबसे ज़्यादा आसान, आसान है वो है कंट्रोल अल्ट Del. जैसे ही हम करते हैं आपको ये window दिख जाती है हमेशा। तो ये है तीन तरीके Task Manager को आप इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। अब जानते हैं इसके बारे में कुछ और डिटेल जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है Task Manager के अंदर जो चीज़ें परफॉर्म होती हैं। अगर आपको Task Manager के अंदर ये देखना है कि कोई ऐसा ऐप है जो कि फ्रोज़न हो गया है और आपको ये देखना है कि ये फ्रोज़न क्यों हुआ है, तो आप कैसे चेक करेंगे। आप डिटेल पे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऐप आपको दिख रहे हैं। सपोज करिए आपका एक ऐप है एनी डेस्क जो कि फ्रोजन हो चुका है इस वक्त। आप इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा एनालाइज वेट चैन। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे बहुत सारे वैल्यूज़ दिख जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि वो फ्रोज़न क्यों है। क्योंकि मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, कई बार ऐसा होता है कि हमारा एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन होता है जो कि वो फ्रोज़न हो जाता है और उस फ्रोज़न एप्लीकेशन को आपको जब चेक करना होता है ये फ्रोज़न क्यों है, आपको नहीं समझ में आता और आपको पता नहीं चलता कि किस तरीके से आप चेक करेंगे, तो इस तरीके से आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, रीस्टार्ट करें विंडोज़ एक्सप्लोरर को। यह है आपका विंडोज़ एक्सप्लोरर। कई बार आपने देखा होगा कि आप कोई प्रोग्राम कॉपी कर रहे थे या फिर कुछ और कर रहे थे और हुआ क्या कि आपका विंडोज़ एक्सप्लोरर हैंग कर गया और यहाँ पे दिखाने लगा नॉट रिस्पॉन्डिंग का ऑप्शन और आपको समझ में नहीं आ रहा था आप क्या करें, और आप ये नहीं चाहते थे कि आप अपने computer के बंद करें और आप जब उसको क्लोज़ कर रहे थे तो वो क्लोज़ नहीं हो रहा था। जनरली हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे आते हैं और इसके बाद हम यहाँ तो क्या करते हैं, यहाँ पे हम इन टास्क इसको कर देते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, इन टास्क नहीं करना है, आपको करना है रीस्टार्ट। और जैसे ही आप रीस्टार्ट करते हैं तो आपका विंडोज़ एक्सप्लोरर जो होता है वो रीस्टार्ट होके आपके सामने दोबारा आ जाता है। और ये कन्वीनियंट इसलिए है कि आपको अपना operating system जो है वो रिस्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप Task Manager में आके यहाँ से ये रिस्टार्ट कर देंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो जाएगी। अब एक ऑप्शन आता है मॉनिटर परफॉर्मेंस का। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक टैब आपको दिख रहा है जो कि परफॉर्मेंस के नाम से अब टैब है। यहाँ पे अगर मैं सीपीयू पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं जो मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सबसे पहले आप टॉप साइड पे देखिए तो यहाँ पे दिखा रहा है Intel core T M I three three two two zero और जो इसका गीगाहर्ट्ज़ है वो है आपका three point three zero hertz gigahertz का प्रोसेसर है। अब यूटिलाइजेशन अगर आप देखेंगे तो आप यूटिलाइजेशन देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी थोड़ा बढ़ा, कुछ कम हुआ। आप यहाँ यूटिलाइजेशन स्पीड देख सकते हैं कि fifty nine percent fifty percent utilization हो रहा है, ये अप एंड डाउन हो रहा है। प्रोसेसेस कितने हैं, थ्रेड्स कितने हैं, हैंडल कितने हैं, अप टाइम कितना ले रहा है, वर्चुअलाइजेशन डिसेबल है, हाइपर we support yes. आप इसमें सॉकेट देख सकते हैं, कोर कितना यूज़ हो रहे हैं, दो कोर इस वक्त यूज़ हो रहे हैं। अगर मैं यही मेमोरी की बात करूं, मेरी मेमोरी कितनी है, मेमोरी मेमोरी है अभी आठ जी बी जो कि अभी अवेलेबल है दो जी बी मेरे पास, मतलब जितनी भी मेमोरी है उसमें दो जी बी अभी मेरे पास अवेलेबल है, उसको मैं बाद में यूज़ कर सकता हूँ। और इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हैं जो आपको दिखाई पड़ रही हैं। इसी तरीके से डिस्क भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये है तरीका, मेरे पास दो हार्ड डिस्क है तो दोनों हार्ड डिस्क यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। तो आप यहाँ से भी जाके सारी चीज़ें जो है परफॉर्मेंस में जाके रिकॉर्ड कर सकते हैं। सीपीयू की परफॉर्मेंस क्या है, आपकी मेमोरी इस वक्त कितनी ज़्यादा यूज़ हो रही है, हार्ड डिस्क कितनी ज़्यादा यूज़ हो रही है, वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ से ग्राफ के थ्रू देख सकते हैं। सपोज करें आपको जो यहाँ पे कॉलम्स दिख रहे हैं, आप ये चाहते हैं जो टैब्स दिख रहे हैं, आप ये चाहते हैं कि एक्स्ट्रा टैब आपको अगर ऐड करना है, कहाँ पे, यहाँ पे जो कॉलम दिख रहे हैं इस टैब मल्टीपल टैब्स है, लेकिन यहाँ पे जो इस टैब में जो मल्टीपल कॉलम्स है इसमें कोई और आपको कॉलम ऐड करना है, उसके लिए कैसे करेंगे, आपको करना है राइट क्लिक। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे अभी लेफ्ट हैं, जैसे कि आपको जीपीयू है, पीआईडी है, प्रोसेस नेम है, टाइप है। अगर सपोज करें मैं टाइप पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टाइप आ गया, किस टाइप का ये ऐप है, ये बैकग्राउंड प्रोसेस है। तो इस तरीके से आप इसको अनचेक भी कर सकते हैं। अगर मैं अनचेक करता हूँ आप देखते हैं यहाँ पे वो चीज़ें हट जाती हैं। तो ये है एक चीज़ कि आप प्रोसेस में जाके किस तरीके से आप कॉलम को या टैब में, किसी भी टैब में जाके आप कॉलम को किस तरीके से बढ़ाना है, और आप अगर बढ़ाना चाहते हैं तो इतनी आसानी के साथ आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। अगर अब आप एक काम ये करना चाहते हैं, Task Manager के अंदर जो भी आपका ऐप है उसकी window को मैनेज करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। सपोज मेरे पास यहाँ पे स्निपिंग टूल खुला हुआ है, इस पर अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाता है, आपको ऑप्शन दिखता है। जैसे देखिए आप यहाँ पे ये दिखा रहा है, इस पे यहाँ पे ट्रायंगल दिखा रहा है, मैं इस पे क्लिक करता हूँ, मुझे एक window, एक ड्रॉप डाउन लिस्ट खुलती है, उसमें ये खुलता है स्निपिंग टूल का, यहाँ पे दिखाता है स्विच टू। अब bring to front, bring to front का मतलब क्या होता है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये देखिए मेरे सामने आ जाता है, ये जो window स्निपिंग टूल की ये सामने आ गई। अगर मैं इसी पर राइट क्लिक करूँ और उसके बाद अगर मिनिमाइज करूँ तो सिंपल जो अभी मैंने किया, अगर ब्रिंग टू किया ये आ गया सामने, और ये मिनिमाइज अगर मैं करूँगा आप देखेंगे ये मिनिमाइज हो जाएगा। सेम चीज़ मैक्सिमाइज करने का मैक्सिमाइज होगा, इन टास्क करूंगा तो ये window मेरी बंद हो जाएगी। तो ये भी आप आसानी के साथ कर सकते हैं कि कोई भी आपका एप्लीकेशन है उसको किस तरीके से मिनिमाइज मैक्सिमाइज स्विच कर सकते हैं, वो यहाँ से भी आप करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो Task Manager से हो जाएगा।
अब सपोज करिए आपके पास बहुत सारे प्रोसेस हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। अब कोई एप्लीकेशन की आपको क्या करना है, सोर्स लोकेशन को चेक करना है। मेरे पास अभी कैमटेसिया खुला हुआ है, अगर मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ मुझे एक ऑप्शन यहाँ पे मिलता है ओपन फाइल लोकेशन का। मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो उस लोकेशन पे मैं चला जाता हूँ जहाँ पे मेरा ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है। तो अगर आपको कभी ये पता करना है, आपको नहीं समझ में आ रहा है कोई सॉफ्टवेयर आपने इंस्टॉल किया है और आपने उसको ओपन किया और आपको उसको सोर्स लोकेशन देखना है किस लोकेशन पे किस फोल्डर के अंदर वो इंस्टॉल है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जी ड्राइव के अंदर प्रोग्राम फाइल है, उसके अंदर टेक स्मिथ में कैमटेसिया नाम से ये सॉफ्टवेयर है जो कि यहाँ पे इंस्टॉल है। तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि आपका सॉफ्टवेयर किस जगह पे कौन सी लोकेशन पे इंस्टॉल है और बहुत आसानी के साथ ये आपको दिख भी जाता है। तो ये रहे कुछ टिप्स एंड ट्रिक किसके बारे में, Task Manager के बारे में, कि Task Manager में कौन सी चीज़ें किस तरीके से वर्क करती हैं और किस तरीके से आप Task Manager को आसानी के साथ चेक करके अपने एप्लीकेशन को मैनेज कर सकते हैं, अपने सर्विसेज को मैनेज कर सकते हैं। उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे यूज़र, जितने भी यूज़र लॉगिन होते हैं, अगर आप यहाँ पे मल्टीपल यूज़र या मल्टीपल यूज़र अकाउंट से आपने लॉगिन किया होता तो वो भी यहाँ पे दिखाई पड़ता। और अगर आप किसी को डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं और आपके पास एडमिन राइट्स है तो वहाँ पे आप यहाँ से डिस्कनेक्ट उसको कर सकते हैं। ये भी एक चीज़ काफ़ी अच्छी है कहाँ पे Task Manager में, क्योंकि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, आपको डाउट है कि कहीं ऐसा तो नहीं मेरे अलावा भी इस computer पे कोई लॉगिन किया है, तो वो भी आप यहाँ से यूज़र से चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जिसका नाम है techie help tips, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पे शेयर करें ताकि उन लोगों को पता चल सके जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं।